नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। 4 फरवरी को जिनका भी पेपर है JSSC CGL के एग्जामिनेशन की, मैं बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज आपके साथ शेयर कर रहा हूं। कान खोल के ध्यान से और एक समझदार व्यक्ति की तरह चीज़ों को सोचने समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है ना। देखिए, जो 28 जनवरी कल जो भी घटनाएं घटी, चाहे आपका पेपर 2 हो या पे-, पेपर 3 हो, हालांकि पेपर 3 को तो कैंसिल कर दिया गया है, अभी तक पेपर 2 को लेकर के कोई अपडेट जेएसएससी की तरफ से ऑफिशियली नहीं आई है। यहाँ पर भी बहुत सारे साक्ष्य मिल रहे हैं कि पेपर 2 का भी पेपर लीक है, तो होप सो मान के चलिए कि 28 जनवरी का पेपर ये आपका रद्द हो जाएगा और इस पे बिल्कुल सीबीआई जांच की जो मांग चल रही है होनी भी चाहिए। लेकिन मैं अभी आपको ये इंपॉर्टेंट मैसेज बोला कि ये 4 फरवरी को जिनका पेपर है, इसका इतना नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है स्टूडेंट्स को कि अब स्टूडेंट्स यहाँ तक कॉल करके बोल रहे हैं कि एग्जामिनेशन देने ही नहीं जाना है सर। देखिए, ये गलती आप ना करें। अभी तक 4 फरवरी को लेकर के ऐसा कोई साक्ष्य या कोई ऐसा प्रमाण या फिर आप ये भी नहीं कह सकते हैं कि यहाँ पर 4 फरवरी को भी ये घटनाएं घटेगी। हो सकता है शायद नहीं घटे और बहुत प्रॉपर वे में पेपर हो जाए, शानदार वे में। देखिए, ये एक अपने आप में अपना संभावनाएं बना करके चलनी पड़ेगी, क्योंकि अभी आप 4 फरवरी के बारे कुछ भी नहीं कर सकते हैं, अभी 5-6 दिन आपके पास समय है। और दूसरा, इसके कारण इम्पैक्ट ये है कि आप एक तो एग्जामिनेशन छोड़ रहे हैं, देने ही नहीं जा रहे। दूसरा, एक आपका माइंड डाइवर्ट हो गया पढ़ाई से, चीज़ें आप पूरे यहाँ से शिफ्ट हो गए। 28 जनवरी के एग्जामिनेशन का जो इम्पैक्ट है उसका पूरा का पूरा आपके ऊपर हावी हो रखा। तो इसको दूर करके पूरा का पूरा फोकस रखिए कि आपका पेपर 4 फरवरी को है, आपको वहाँ 110% देना है, 100% नहीं 110%। क्योंकि मैं अभी आपका सारा पेपर के बारे में बतलाऊंगा, जो 28 जनवरी को पेपर पूछा गया उसके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग 4 फरवरी का भी पेपर होगा, वहाँ आपको कितना अटेम्प्ट करना चाहिए और कौन से सब्जेक्ट को आपको थोड़ा सा ईजी मिलेगा और किसको थोड़ा सीरियसली वे में, समझदारी वे में आपको अटेम्प्ट करनी है। तो पहला तो ये माइंड में आप अभी ना रखें, 4 फरवरी के ऊपर कुछ भी मिथ ना बनाए। देखिए क्या होना है, अगर होगा अगर चीटिंग तो पेपर रद्द होगी। हाँ, ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि इतने साल से इतने समय आपने दिए हैं इसके पीछे, और एक एग्जामिनेशन जो भी एजेंसी है एक अच्छी तरह से कंडक्ट नहीं करवा पा रही है, तो बिल्कुल यहाँ एक अच्छी डिमांड है कि टीसीएस को दिया जाना चाहिए, ठीक है। हालांकि ये पेपर ऑफलाइन है, अब ये टीसीएस कैसे क्या करेगी ये सब चीज़ें ऊपर की बातें हैं, इस पर अभी नहीं जाना ज़्यादा, फोकस करना है 4 फरवरी के ऊपर। तो देखिए, माइंड को एकदम कंसंट्रेट करिए चीज़ों को रिवीजन करने के ऊपर, क्योंकि जो 28 जनवरी का पेपर है इसके हम अब रिव्यू में अब आते हैं। देखिए, 3 सब्जेक्ट बहुत स्टार्टिंग से मैंने कहा था कि आपका सिलेक्शन ये 3 सब्जेक्ट करवाएगा, इसके बाद आपका कंप्यूटर वाला सब्जेक्ट। अब ये जो मैथ्स, एक मिनट, जो मैथ्स हो गया आपका प्लस आपका रीजनिंग हो गया प्लस जो साइंस था आपका, यहाँ से आपके 60 सवाल पूछे गए। और यहाँ पे देखिए ये स्टूडेंट्स किए हैं और मैंने स्टार्टिंग डेज से कहा था कि आपका 60 में 60 करवाऊंगा। यहाँ 58 सवाल, किन्हीं का 57 सवाल, 56 सवाल सही करके आए हैं मेरे भाई, सही करके आए। ऐसा इसीलिए क्योंकि मैथ्स का लेवल बहुत शानदार रहा, बहुत टफ नहीं था, एज इट इज़ कराया कराया गया, सारे यूट्यूब के सवाल पूछे गए। रीजनिंग भी अकॉर्डिंग टू सिलेबस रहा, साइंस भी बहुत ईजी पूछा गया, 3-4 सवालों को छोड़ करके बाकी सारे सवाल आप कर सकते थे। अगर जिनका कंसेप्ट क्लियर नहीं है उनके लिए, बाकी जिनका कंसेप्ट क्लियर था वो 20 में 20 करके आएंगे। बाकी मैंने इसका सॉल्यूशन करा दिया है इसी यूट्यूब पे, आप जाके देख सकते हैं। और बहुत जल्द मैथ्स की और रीजनिंग की भी पूरा सॉल्यूशन 28 जनवरी का आज ही आपका अपलोड हो जाएगा। अब बात करते हैं, देखिए अगर मैं यहाँ आकर के 28 जनवरी की बातें को बतलाऊं या उन सब चीज़ों में मैं व्यस्त रखूं तो आपका 4 फरवरी का पेपर है भाई, आप बहुत नेगेटिविटी के अंदर घुस जाइएगा और इसका इम्पैक्ट आप अब एग्जामिनेशन हॉल में खुद फेस कीजिएगा। पढ़ी पढ़ी चीज़ों को आप गलत करके आ रहे होंगे और एग्जामिनेशन एकदम जो क्वेश्चन पूछ रहा है वही पढ़ा पढ़ा चीज़ ही पूछा रहा है और ईजी ईजी चीज़ें को पूछ रही है, इसीलिए। खैर अभी हम बात करते हैं मैथ रीजनिंग साइंस के बाद कंप्यूटर। कंप्यूटर के 6 वो वीडियो देख लीजिए, लिंक दिया गया है टे-, टेलीग्राम में, आपको शेयर करते हैं वो सारे वीडियो, वहीं से आपके सवाल निकले हैं भाई। नेक्स्ट अब आइए झारखंड जीके। झारखंड जीके के भी सवाल बहुत सा-, सा-, शानदार रहे, शानदार इन द सेंस कि कोई टफ सवाल नहीं था, आराम से आप करके आ सकते थे अच्छे लेवल पे जो पढ़ाई किए हैं, मतलब बहुत इजी इजी सवाल। टेस्ट सीरीज मैंने पहले कहा था लगाइएगा, पूरा झारखंड जीके रिवीजन होगा, वही एक्सप्लेनेशन में बहुत सारे सवाल मैंने एक्सप्लेनेशन में कराए थे और वहां से बने हुए हैं। बस एक सेक्शन रहा आपका जीके, और मैंने पहले ही कहा कि ये वो समुद्र है जहां पे आप कुछ भी अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं, तो वो सवाल जो उटपटांग पूछे गए तो आपको उसके लिए इतना माइंड नहीं करना, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट ने जो कॉल किए, जो उनसे बात हुई, वो, वो क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं लिए, स्किप किए, समझ गए, स्किप किए इन द सेंस कि उनको नेगेटिव नहीं लेना था। तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपको ये ट्राई करना है कि जब भी जीके में आए तो जीके वाले को एकदम लास्ट में अटेम्प्ट करिएगा, मैथ्स को, रीजनिंग को, साइंस को और झारखंड जीके और कंप्यूटर, ये सेक्शन अच्छे से करके जीके में जिस जिस क्वेश्चन पर 100% श्योरिटी है पहले उस पर अटेम्प्ट करिएगा। और देखिए जीके में क्या हो रहा है कि कुछ क्वेश्चन को जो आपने डिटेल में मैंने भी पढ़ाया, आपने जहां से भी पढ़ा, जब चीज़ों को आपने पढ़ा है तो उन सवाल को आप बना पा रहे थे। बाकी कुछ ऐसे सवाल थे उटपटांग जो मैं बैठूंगा या अच्छे अच्छे टीचर भी बैठेंगे उसको नहीं बना पाएंगे। तो जीके में आपको परेशान नहीं होना है कि इस तरह के सवालों को देख करके आप उसे स्किप आउट करेंगे, ठीक है। रही बात पेपर 2 की, तो मैक्सिमम जितने स्टूडेंट्स हैं, चाहे खोटा की बातें हो, वहाँ अच्छा अटेम्प्ट है, 90 प्लस सबके अटेम्प्ट मैंने सुने हैं भाई। और विथ एक्यूरेसी किन्हीं ने कहा कि 95 अटेम्प्ट किया, मैंने मैसेजेस भी आपको दिखला देनी है, स्टेटस में मैं डाल दूंगा। 92 उन्होंने चेक किया कि सही है, मतलब इस तरह का पेपर 2 का लेवल बहुत शानदार है। पेपर 1 कर लेंगे। पेपर 3 की बातें जो मैंने बतलाई है कि मैथ, रीजनिंग, साइंस, कंप्यूटर और झारखंड जीके सबसे पहले अच्छे से अटेम्प्ट करना है विथ एक्यूरेसी। पेपर का लेवल ईजी है, तो देखिए पेपर का लेवल इजी है, मतलब कि इजी टू थोड़ा सा मॉडरेट भी मैं नहीं कहूँगा, यहाँ पे मॉडरेट से भी नीचे है, तो अटेम्प्ट आपको अधिक लेना ही पड़ेगा।
विथ एक्यूरेसी मेंटेन करके, हल्का फुल्का एक्यूरेसी नीचे जाएगा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जीके वाले सेक्शन में आप नंबर ऑफ अटेम्प्ट को मिनिमम रखिएगा, बहुत कम मैंने नहीं बोला, मिनिमम में आपको यहीं पर रहना है, ऐसा नहीं कि मैक्सिमम कर लें, क्योंकि यहाँ गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। यहाँ एक्यूरेसी मेंटेन करिएगा, इस ग्राफ में चलेगा, एक्यूरेसी मेंटेन करिए, कम ही अटेम्प्ट करिए जीके में, आपका सिलेक्शन निकल जाएगा भाई, ठीक है। तो ये बातें हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है जिनका 4 फरवरी को पेपर है। बाकी 28 जनवरी को लेकर क्या चीज़ें हैं, क्या अपडेट है और 4 फरवरी को पेपर होगा कि नहीं, मुझे जहाँ तक लगता है कि अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिस है भी नहीं, और 4 फरवरी का आपका पेपर अगर सही तरीके से हो जाएगा और आप अपना 100% अगर आउटपुट नहीं दे पाएँ तो फिर यकीन मानिए यहाँ पे किसी की नहीं आपकी हानियाँ हैं। और इतने साल से जब आपने समय दिया है और जब इस तरह का माहौल बन चुका है, एक तो आपका नेगेटिविटी इम्पैक्ट भी बन चुका है और क्या पता शायद 4 फरवरी का पेपर सही तरह से हो जाए तो फिर भाई इसका खामियाजा आपको ही भुगतना पड़ सकता है। तो 4 फरवरी वाले पेपर सबसे पहले माइंड को सेटअप करिए, फुल रिवीजन में जाइए, मोड हार्ड हार्ड वाली चीज़ों को स्किप करिए, इजी पेपर आ रहा है, इजी इजी चीज़ें यानी कि जो चीज़ें याद की है उसको रिवाइज करिए। केवल जीके वाले सेक्शन में थोड़ा सा अपने आप को अलर्ट मोड में रखना है, नंबर ऑफ अटेम्प्ट को ज़्यादा नहीं ले लेना है, एक्यूरेसी यहाँ मेंटेन करनी है। लेकिन बाकी सेक्शन में खास करके मैथ्स वाले, देखिए मैथ्स वगैरह अभी आपके पास समय है 5-6 दिन, वो सारे क्वेश्चन यूट्यूब पे कराए गए हैं, 600 प्रैक्टिस सवाल, उसको लगा के जाइएगा। साइंस जो पढ़े हैं मेरे से या कहीं से भी, तो कोशिश करिए कि 5-6 सवाल जो देखिए 20 में 5-6 सवाल अच्छे स्टैंडर्ड के हैं, थोड़ा सा अच्छे स्टैंडर्ड, बहुत नहीं, थोड़ा सा खुद खुद से भी किया जा सकता है, तो इसमें थोड़ा सा समझ की काम है, काम होगी, बाकी 15 क्वेश्चन आप बना के आ जाएंगे। और रही बात झारखंड जी के एक्सप्लेनेशन, जो टेस्ट, टेस्ट सीरीज अगर जो लिए थे और जो आप जिस भी किताब से पढ़ रहे हैं उसको अच्छे से एक बार पढ़ के जाइए, सवाल आराम से निकल जाएंगे, बस जीके में थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये पूरी अपडेट है, अपने आप को अपडेट रखिए और जो भी होगी 4 फरवरी को लेकर अगर कोई ऐसा नोटिफिकेशन आता है कि आपका पेपर रद्द होता है तो वो भी इन्फॉर्म कर दी जाएगी, ठीक है। मैथ और रीजनिंग का पूरा सॉल्यूशन आज ही आपको अपलोड कर दिया जाएगा। चलिए भाई, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।